हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आज के एक नए वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले Tecno Phone में कॉल सेटिंग को लेकर। जैसे कि बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट करके बताया था पिछले वीडियो में कि मेरे फ़ोन में कॉल सेटिंग में जब भी कॉल आता है तो हमारे फ़ोन में जब हम रिसीव करने जाते हैं तो फ़ोन ऑटोमेटिक कट जाता है, या फिर जब भी कॉल आता है तो सीधे कट जाता है, थोड़ा देर रिंग होता है उसके बाद अपने आप फ़ोन कट जाता है। तो ऐसा प्रॉब्लम क्यों हो रहा है कि सभी के फ़ोन में कॉल आते हैं पर रिसीव नहीं कर पाते और फ़ोन कट जाता है। तो ऐसा क्या प्रॉब्लम है, इस पर आज मैं बात करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह की वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे, इसलिए आपको बेल आइकन प्रेस करना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो हमारे फ़ोन में कॉल का प्रॉब्लम है, तो हम सबसे पहले डायलर ओपन करना होगा। तो आप अपने फ़ोन का डायलर ओपन कर लीजिए, जैसे कि मैं यहाँ पर कर लेता हूँ। जैसे मैंने डायलर ओपन कर लिया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे कॉन्टैक्ट हमारे यहाँ पर दिख रहा है। जैसे कि मेरे पास कितने ज़्यादा कॉल आए हैं लेकिन मेरे फ़ोन में रिसीव नहीं हुआ है, क्योंकि मेरे फ़ोन में अभी बहुत सारा सेटिंग गड़बड़ा गया है। जैसे कि बहुत ज़्यादा सेटिंग हमारे फ़ोन में इधर उधर हो जाता है ना, इसके कारण हमारा फ़ोन रिसीव नहीं कर पाते हैं। तो चलिए मैं अभी आपको सेटिंग सही करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आपको ऊपर में थ्री डॉट दिख रहा होगा, वहाँ पर टैप करना है। वहाँ पर टैप करने के बाद आपको सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है थर्ड नंबर में, हमें यहाँ पर क्लिक करना है। तो हम सेटिंग में चले जाते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा ऑप्शन दिखते हैं। जैसे कि आपको सबसे ऊपर में ही कॉलिंग अकाउंट का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, तो कॉलिंग अकाउंट पर हमें टैप कर देना है। उसके बाद आपका जो भी कॉलिंग अकाउंट है वो आपका यहाँ पर शो हो जाएगा। तो आपको जियो फोर जी का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपके फ़ोन में जो भी सिम होगा उस हिसाब से आपको दिख रहा होगा। तो मेरे में जियो फोर जी दिख रहा है तो मैंने टैप कर दिया। उसके बाद यहाँ पर वॉइस मेल का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पर आपको सबसे फर्स्ट में उस पर टैप करना है। और उसके बाद आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पर टैप करना है। और यहाँ पर टैप करने के बाद आपको नीचे आपको शो नोटिफिकेशन डॉट का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, तो इस पर आपको टैप करके इसको ऑन कर देना है। बहुत बार क्या होता है कि हमारे फ़ोन में ऐसा सेटिंग ऑफ हो जाता है, तो इसको आपको ऑन कर देना है। ये ऑन रहेगा आपके फ़ोन में, तभी आपके फ़ोन में जो कॉल आते हैं तो आपका ऊपर में यहाँ पर नोटिफिकेशन शो होता है कि आपको कॉल रिसीव हो रहा है, तो आप वहाँ से जाके कॉल को उठा सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। तो ये नोटिफिकेशन ऑन होना बहुत ज़रूरी है। अगर इतना करने के बाद आपके फ़ोन में कॉल का सेटिंग सही नहीं होता है तो आपको और मैं बताता हूँ क्या करना है। तो सबसे पहले हमें बैक आ जाना है और बैक आने के बाद आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिख रहा होगा एडिशनल सेटिंग का, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। और एडिशनल सेटिंग में आने के बाद कॉल वेटिंग का जो ये ऑप्शन है इसको आपको ऑफ़ कर देना है। ऐसे तो इसे ऑन ही रखना चाहिए, लेकिन जब भी आपके फ़ोन में कॉल आए और आप रिसीव ना कर सके और अपने से वो कट जाता है तो आपको इसको ऑफ़ कर देना है। मेरे फ़ोन में ऑन था तो मैंने इसे ऑफ़ कर दिया। आप ऑफ़ करके देख लीजिए, उसके बाद आपके फ़ोन आने पर रिसीव होता है कि नहीं आप ट्राई करके देख लीजिए। अगर होता है तो सही है, नहीं होता है तो अभी और भी सेटिंग है जो आपको बताना है। तो चलिए वीडियो को आगे चलते हैं वीडियो में। तो सबसे पहले हमें बैक आ जाना है और बैक आने के बाद आपको यहाँ पर एसेसिबिलिटी का ऑप्शन दिख रहा होगा। एसेसिबिलिटी का ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है और यहाँ पर हमें टी टी वाई मोड दिख रहा होगा, तो इस पर हमें टैप करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं टी टी वाई फुल हमारे फ़ोन में सेलेक्ट है। तो ये कभी-कभी क्या होता है कि हमारे फ़ोन में सपोर्ट नहीं कर पाता है टी टी वाई फुल, तो आपको इसको क्या करना है, टी टी वाई फुल है उसको ऑफ पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं यहाँ से टी टी वाई ऑफ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया है, तो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको किसी दूसरे फ़ोन से आपके फ़ोन में कॉल करना है और रिसीव करके देखना है। अगर रिसीव हो रहा है तो बहुत ही अच्छा है, नहीं हो रहा है तो आपको और भी सेटिंग करना पड़ेगा, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आपको बैक आ जाना है, होम स्क्रीन पर आ जाना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको चले जाना है सेटिंग में, ऊपर से आपको मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। और यहाँ पर आने के बाद आपको चले जाना है नेटवर्क एंड इंटरनेट में। नेटवर्क एंड इंटरनेट में चले जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आपके मोबाइल नेटवर्क का जो सिस्टम है उसको जाके आपको चेक करना है एक बार कि सब कुछ सही है कि नहीं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से आपको देखना है रोमिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसको आपको हमेशा ही ऑन रखना है, ये ऑन होना चाहिए आपके फ़ोन में। उसके बाद फोर जी मोड आपका में सेलेक्ट है कि नहीं है वो आपको चेक कर लेना है। और नेटवर्क टाइप में आपको हमेशा ही ऑटोमेटिक सेलेक्ट नेटवर्क को सेव करके रखना है, क्योंकि जब भी ऑटोमेटिक होता है तो आपको सिम के हिसाब से आपके आप जहाँ भी रहते हैं उस हिसाब से आपके फ़ोन में नेटवर्क सेलेक्ट किया जाता है। और आपके फ़ोन के जो सिम कार्ड है कौन सा है, एयरटेल है, जियो है, उस हिसाब से नेटवर्क सेलेक्ट हो जाती है। तो आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है, ऑन कर देना है। उसके बाद आपको बैक आना है। इतने करने के बाद भी आपके फ़ोन में अगर फ़ोन डायलर का जो भी ऑप्शन है वहाँ पर बहुत सारे सेटिंग गड़बड़ है और सही नहीं हो रहा है, आपके फ़ोन में कॉल आने के बाद आप रिसीव नहीं कर पाते हैं या फिर और भी कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो आपको एक और ऑप्शन है जहाँ से आपको सब कुछ सही हो सकता है। तो आपको चले जाना है अपने फ़ोन के सिस्टम में, सिस्टम में या फिर आपको चले जाना है रीसेट ऑप्शन में। आपके फ़ोन में जहाँ भी रीसेट ऑप्शन होगा आप सर्च कर लीजिएगा, वहाँ से चले जाना है आपको रीसेट ऑप्शन में। और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा reset wifi mobile and Bluetooth, ध्यान से सुन लीजिए, reset wifi mobile and Bluetooth, इस ऑप्शन पर आपको टैप करना है। और यहाँ से रीसेट सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको रीसेट सेटिंग पर टैप कर देना है। उसके बाद आपके फ़ोन का जो भी पैटर्न है, लॉक है, वो पूछेगा आपको, वो दे देना है। जैसे आप दे देते हैं तो फिर से आपको रीसेट सेटिंग का ऑप्शन बताएगा, तो आपको यहाँ पर टैप कर देना है। अब घबराइएगा नहीं, क्योंकि इससे आपके फ़ोन में जो भी कॉल का सेटिंग है, इंटरनेट का सेटिंग है, वो रीसेट हो जाएगा। जैसे कि आपने फ़ोन को जब परचेस किया था, ख़रीदा था, उस समय जैसा आपके फ़ोन में शुरू हो जाएगा फर्स्ट से। तो आपको इसको ऑन कर देना है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है और अभी आप अपने फ़ोन की प्रॉब्लम को देखिए जाके, पूरा विश्वास है कि अब आपके फ़ोन का जो भी प्रॉब्लम था वो सही हो चुका होगा। अब अपने डायलर में चले जाइए और किसी और फ़ोन से फ़ोन कीजिए और अपने रिसीव कीजिए कॉल को, या फिर और भी कोई प्रॉब्लम होगा वो भी आप देख सकते हैं कि आपके फ़ोन में सही हो चुका होगा। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन के जो भी प्रॉब्लम है डायलर का उसे सही कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर ले, क्योंकि इस तरह का वीडियो मैं हमेशा ही लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।